आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है जोती शूर्जा में आज हम यहाँ पर बात करेंगे शिवरात्री की शिवरात्री का पावन अफसर आ रहा है भगवान शिव की पूजा और अर्चना विशेश फल देती है अपने आपको शिव के प्रती पुरुनता समर्पित कर देने स अखंड भक्ती और शिव का आशिरवाद प्रापत होता है शिव कल्यानकारी है व्योदया के सागर है और बहुत प्रसन होने वाले हैं माना जाता है कि शिव बहुत भोले हैं और बहुत जल्दी प्रसन हो जाते हैं शिवरात्री के पावन अफसर पर हर व्यक्ति अपने तर राशी के अनुसार शिव पूजन करते हैं तो इससे आपको बहुत जादा विशेश लाब होगा और जल्दी ही शिव प्रसन हो जाएंगे। रुद्र कहा जाता है उनका रूप शिवलिंग में देखा जाता है। करेंगे मिथुन राशी की मिथुन राशी के लिए भगवान शिव का रुद्रा विशेख किस प्रकार से किया जाए आज ही जानेंगे। मिथुन राशी के जो स्वामी है मुँ है बुद्ध ग्रह और बुद्ध ग्रह के लिए गन्ये का रस भी बहुत श्रेश रहता है। आप दूरवा भगवान शिव को अर्पित कर सकते हैं। दूरवा को अर्पित करने के बाद वहां बैट कर आप ओम भूतेश्वराय नमय का पाठ जरूर करें। ऐसा करने से मिथुन राशी के लोगों को भगवान शिव की विशेश क्रिपा प्रापत होती है। इन सब वस्तूओं को चढ़ाने के बाद भगवान शिव के उपर बिलोपत्र को चढ़ाना बहुत जरूरी है। इसलिए बिलोपत्र को चढ़ाना बहुत अवश्यक है। बेलपत्र को बहुती संपनता का प्रतीक माना जाता है, ये बहुती पवित्र और समरिधी देने वाला माना गया है, मानता है कि बेलपत्र में मालक्षमी का वास है, घर में बेलपत्र लगाने से मालक्षमी बहुत प्रसंद होती है, सकंद पुरान में बेलपत्र के व्रिक्ष की उत्पत्ति के संबंद में ये भी कहा गया है कि एक बार मा पारवती ने अपनी उंगलियों से अपने ललाट पर आया हुआ पसीना पहुँच कर फेक दिया मा के पसीने की कुछ बुंदें मदार परवत पर गिर गई और ऐसा माना जाता है कि उन्हीं से ही बेल व्रिक्ष का उत्पन हुआ शास्त्रों की अनुसार इस व्रिक्ष की जड़ों में मा गिरिजा तने में मा महेश्वरी इसकी शाखाओं में मा दक्षायनी बेल पत्र की पत्तियों में मा पारवती इसके फूलों में मा गौरी और बेल पत्र के फलों में मा कायत्यानी का वास है इसलिए इ अफसर बहुती महान अफसर माना जाता है इस समय पर अगर आप ये विशेश उपाये करते हैं तो उनके भागय का साथ उनको मिलने से कोई नहीं रोक सकता भगवानश्य प्रसन होकर उनको भागय का साथ देंगे और इसके साथ-साथ उनकी हर मनो कामना भी जरूर पूरी होग सिरफ आप पत्तों को तोड़े उनकी पूरी टहनी को अगर आप तोड़ते हैं तो इससे आपको दोश लगता है और इसके साथ-साथ जब आप पत्तों को तोड़ते हैं तो पत्ते पूरे तीन होने चाहिए गिंती में पत्तों की संख्या तीन हो इससे जादा आप तहनी को अगर चढ़ाते हैं तो और भी पुन्यदायक माना जाता है बेलपत्र का पूजन करने से सबी दुखों का नाश होता है यह भी विशेश ध्यान देना चाहिए कि बेलपत्र की पतियां कहीं से भी कटी फटी या तूटी हुई ना हो और इसमें कोई भी छेद नहीं होना चाहि अगर ऐसा होता है तो इन्हें खंडित माना जाता है और खंडित पत्ते कभी भी भगवान पर नहीं चढ़ाये जाते तो इन चीजों का आप विशेश ध्यान रखें अगर ऐसा करेंगे तो आपको आपकी पूजा का विशेश फल प्रापत होगा और भगवान शिव आपसे जरूर परसन हो जाएंगे तो चलिए महाशेवरात्री के पावन अफसर पर आप भी भगवान शिव को प्रसन करने के लिए खूब पूजा पाठ करें उनका रुद्रा भिशेख करें आज के लिए इतना ही अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे ला